Welcome to new lesson. इस लेसन के अंदर हम अपना कन्वर्जन ट्रैकिंग सेटअप करेंगे, प्लस हम डायनामिक रीमार्केटिंग सेटअप करेंगे। सो डायनामिक रीमार्केटिंग क्या होता है? तो जैसे आपने देखा होगा कि आप किसी भी वेबसाइट पे जाते हो, अमेज़न वगैरह पे जाते हो, आप तीन चार प्रोडक्ट देख के आते हो और जैसे आप वेबसाइट से हटते हो आपको वो सारे प्रोडक्ट्स दोबारा दोबारा दिखते हैं, है ना। So that's called dynamic remarketing. So इस लेसन में हम समझेंगे कि कैसे आप डायनामिक रीमार्केटिंग सेटअप कर सकते हो, प्लस कैसे आप कन्वर्जन ट्रैकिंग सेटअप कर सकते हो, ठीक है। और ये दोनों काम करने के लिए हम यूज करेंगे वर्डप्रेस प्लगइन्स, ठीक है, वर्डप्रेस प्लगइन। तो आप देख सकते हो एक ये जो प्लगइन है इसका नाम है WooCommerce Google Ads dynamic remarketing by Wolf plus Bar agency, और दूसरा है WooCommerce Google Ads conversion tracking by Wolf Bar and agency, ठीक है। तो सबसे पहले हम करते हैं डायनामिक रीमार्केटिंग। हम ये नाम करते हैं कॉपी और हम जाते हैं वर्डप्रेस पे और हम जाते हैं प्लगइन पे और हम जाते हैं ऐड न्यू, ठीक है। नया प्लगइन हम इंस्टॉल करते हैं और यहाँ प्लगइन का जो नाम था उसको हम यहाँ पे सर्च करते हैं, ये आ गया, ठीक है, डायनामिक रीमार्केटिंग, और इसको करते हैं हम इंस्टॉल। बहुत ही इजी ऐप है, बहुत ही आसानी से इंस्टॉल कर सकते हो। इसका एक बहुत कॉम्प्लेक्स तरीका भी है, बट हम वो नहीं करेंगे, हम सबसे सिंपल तरीका करेंगे। प्लस अब इसे हम करेंगे एक्टिवेट, ठीक है। तो ये हम कर रहे हैं डायनामिक रीमार्केटिंग, इसके बाद हम करेंगे कन्वर्जन ट्रैकिंग। अभी ऐप इंस्टॉल हो गया, अब देख लो आप यहाँ पे इस ऐप को, ये रहा WooCommerce Google dynamic remarketing. अब जाओ आप यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर, अब देखो आपसे ये पूछ रहा है कन्वर्जन आईडी, ठीक है, कन्वर्जन आईडी। तो अब आपको सिंपल एक काम करना है, आपको अपने Google Ads अकाउंट में लॉगिन करना है और आपको टूल्स एंड सेटिंग्स में जाना है और आपको जाना है ऑडियंस मैनेजर पे, ठीक है, आपको जाना है ऑडियंस मैनेजर पे और आपको करना है सेटअप एंड ऑडियंस सोर्स, आपको करना है ये Google Ads टैग, आपको करना है सेटअप टैग, आपको ये दूसरा वाला ऑप्शन लेना है collect data on specific action, ठीक है, ये वाला ऑप्शन करोगे और हमारा ई कॉमर्स है तो आप यहाँ पे इसको करोगे रिटेल, राइट, दूसरा ऑप्शन, देन आप करोगे रिटेल, देन आप जाओगे एडवांस सेटिंग्स, यहाँ पे कुछ नहीं करना, देन आप करोगे सेव एंड कंटिन्यू, ठीक है। अब यहाँ पे कर दो user use Google tag manager और ये कन्वर्जन आईडी आ रही है, इसको करना है यहां से कॉपी, वापस आना है और इसको कर देना है पेस्ट। सिंपल पेस्ट किया और आपने कर दिया सेव चेंजेस, दैट्स इट।
ठीक है जी, जस्ट कोड उठाया, पेस्ट किया और सेव कर दिया, दैट इज इट। कितना ज्यादा आसान है। ठीक है, तो ये हो गया पहला काम। पहला काम क्या था कि हमने क्या किया, dynamic remarketing implement. Dynamic remarketing implement करने के लिए क्या किया, सिंपल ये प्लगइन इंस्टॉल किया और उसका हमने यहाँ पे आईडी लिया और डाल दिया। ठीक है, और यहाँ जाओ और इसको वापस कर दो कंटिन्यू और इसको कर दो यहाँ पे डन। बहुत ही बहुत ही बहुत ही सिंपल। ठीक है, बहुत ही आसान। अब वापस आ जाओ अपने गूगल एड में। ठीक है, अब क्या करेंगे, दूसरा काम अब करेंगे हम कन्वर्जन ट्रैकिंग। ठीक है, अब हम करेंगे कन्वर्जन ट्रैकिंग। कितनी परचेजेस हुई ये सब ट्रैक करने के लिए हमें चाहिए कन्वर्जन ट्रैकिंग। तो ये मैंने अगेन प्लगइन कॉपी किया और मैं गया प्लगइन्स के अंदर, ये रहा प्लगइन्स, और मैंने किया ऐड न्यू और यहाँ पे मैंने सर्च किया कन्वर्जन ट्रैकिंग, इसको कर दिया इंस्टॉल, इसको कर दिया एक्टिवेट, राइट। अब देखो यहाँ पे आ गया होगा नीचे कन्वर्जन ट्रैकिंग, जाओ सेटिंग्स पे। अब सबसे पहले हमें कन्वर्जन एक्शन बनाना पड़ेगा, है ना। तो कैसे बनाओगे, वापस आओ tools and settings, conversions plus website, purchase, conversion का नाम लिख दो, परचेज, यूज डिफरेंट वैल्यू, यहाँ पे लेना है एवरी। एवरी का मतलब है जितने लोग खरे-, कर-, खरीदेंगे उतनी परचेज। अगर एक बंदा पाँच बार भी खरीदता है तो वो पाँच purchases, right. Conversion window same रखना है, कोई चेंज नहीं करना। यहाँ से कर दोगे create and continue, use Google tag manager. अब देखो आ रहा है कन्वर्जन आईडी, तो यहाँ से कन्वर्जन आईडी उठाओ, यहाँ डाल दो कन्वर्जन आईडी, देन आ रहा है कन्वर्जन लेबल, क्या करोगे, यहाँ से उठाओगे कन्वर्जन लेबल और यहाँ पे कर दोगे पेस्ट और यहाँ से कर दोगे सेव चेंजेस। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा आसान, ठीक है, हो गया। और इसे करोगे यहाँ से नेक्स्ट और इसे करोगे यहाँ से डन, ठीक है जी। अब दोनों हमारा इंस्टॉल हो चुका है। सबसे पहले हमने इंस्टॉल किया Google Ads dynamic remarketing tag. इसकी हेल्प से हम अपनी वेबसाइट पे डायनामिक रीमार्केटिंग रन कर सकते हैं। आपके वेबसाइट पे अगर पाँच लोग आएँगे देन और उन्होंने अलग-अलग प्रोडक्ट देखे तो डायनामिकली हम उसको ऐड दिखा सकते हैं। तो ये हो गया हमारा डायनामिक रीमार्केटिंग। दूसरा, हमने कन्वर्जन ट्रैकिंग सेटअप किया जिसके थ्रू हम अपने सारे परचेजेस वगैरह ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है जी। तो ये दोनों दो ऐप की वजह से, दो प्लगइन की हेल्प से हमने बड़े आसान तरीके से कर लिया, ठीक है जी। So that's it from today's lesson. Thank you so much for watching this.